कैसे हैं आप सब आज के इस वीडियो में मैं आपको साथ शेयर करने वाली हूं ममा आट के एक्वागलो फेश वॉश का रिव्यू जो के निव लॉंच परड़ाक्ट है इससे पहले मैंने कुछ टाइम से ममा आट के परड़क्स ट्राइ नहीं किये थे क्योंकि मुझे कुछ ऐसा निव लॉंच नहीं मिल रहा था जो मुझे ट्राइ करने का मन हो रहा था नहीं हुआ अगर आप उसका हॉल वीडियो देखना चाहते तो मैंने अपने ममा आट हॉल वीडियो शेयर किया है आई प्रेंट पर आपको उसका लिंक मिल जाएगा आप जाके चेक कर सकते है थो इस वीडियो में अगर आप ये बढ़ा खर रहना चाहते हैं आप सोच रहे थे कि इस पर आप आप ट्राइन करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए आप इस वीडियो को देख सकते हैं स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो और देख लेते हैं मममा आर्थ का यह इस तरइक एक्वा फेश वाश कैसा है अंटे सरी किसे वाक करता है । फिर्स्तिंग गईस, इसमा मममा एर्थ एक्वा गलो फेश वश chimney इशम हैitet। इसकी पकेजिंगी यह आपको इस तरीकी से यूजकार्डबोड पाकेजिंग में रसीव होती है। इसकी जक्वा के अप्लीकिशिंगे से टूम विध जैसे इसको pump करते हैं थोड़ा सा पुश करते हैं तो आपका जो product है वो बहार आने लग जाता है यूज किया गया हिमालियन thermal water with hyaluronic acid इसी के साथ में इसमें यूज किया गया है so intense hydration के लिए है क्योंकि इसमें hyaluronic acid का यूज किया गया जो हमारे skin को hydration provide करने में help करता है मात के product की तो यह chemical free होते हैं तो इसमें sulphate का use नहीं किया गया है SLEs का use नहीं किया गया साथ इसमें silicon free है, paraben free है, dermatologically tester product है and 100% vegan है इसमें किसी भी तरिके के harmful chemicals यूज नहीं किये गए जो हमारी skin के लिए अच्छे नहीं होते हैं इस प्रड़क के सारी बाते मैं अब को बता दियो बात करते हैं इसके ingredients के बारे में इसमें यूज किया गए हिमालियन थंबल water हिमालियन थंबल water में magnesium पाया जाते है, potassium पाया जाते है, साथ ही साथ में calcium पाया जाते है जो हमारी skin की barrier होती है का इस उसको promote करता है जिससे skin youthful and healthy नजर आती है next इसमें यूज किया गए hyalonic acid, hyalonic acid हमारी skin को hydration provide करने में help करते है so skin hydrated रहती है, जैसे हमारी skin plumpy नजर आती है, soft रहती है and smooth रहती है इसमें यूज किया गए aloe vera leaf extract, aloe vera मारी skin को moisturize रखने में help करता है, smooth बनाने में help करता है and aloe vera sensitive skin के लिए भी बहुत अच्छा माना जाता है and इसमें और भी ingredients यूज किया गया है, like menthol का यूज किया गया है, जो हमारी skin को हलकी सी ठंड़क देता है, cooling sensation देता है so जब भी आप इस face wash को use करते हैं guys, तो आपको हलकी सी cooling sensation होती है so बात करेंगर summer की, तो summer की coating ये face wash बहुत अच्छा है, क्योंकि आपकी skin को refreshment लेता है and menthol की fragrance मैंने और भी बहुत सारे products ऐसे use किये हैं, जिनमें menthol की fragrance है but इसमें एक्सेस में मुझे लगा, जो कि मुझे थोड़ी से deo type की fragrance लगी but okay, okay है मेरे लिए क्योंकि मुझे इतना bother नहीं करती है and इसी के साथ में इसमें use किया गए niacinamide so niacinamide की बात करो, तो niacinamide हमारे skin के लिए बहुत अच्छा माना जाता है for sensitive skin and अगर आपके skin पे बहुत दाग धबे हैं, बहुत ज़दा blemishes हैं या फिर pigmentation है, तो niacinamide उसको clean करने में help करता है and आपकी जो skin है guys, उसको balance में रखता है and यह जो face wash है guys, यह आपके skin के pH level को balance रखने में help करता है and साथी साथ में यह all skin type के लिए है so अगर बात कुरिस में hyaluronic acid का use किया गया है तो अगर आप इस face wash को use करते हैं तो after wash आपके skin dry feel नहीं करती है आप इसका texture देख सकते हैं इसका जो texture है, यह एकदम transparent gel है but यह थोड़ा सा runny kind of consistency है थोड़ा सा push करते ही, liquid बहुत जिल्दी बाहर आजाता है and एकदम से निकलने लग जाता है तो आपको फटा-फट से इसे use करना होता है massage करना, start कर देना है हलका सा push करके ही but इसकी जो fragrance है guys it's like deodorant होता है उस तरीकी है कि आपको इसमें fragrance आती है जैसे हम कोई deo apply करते है एकदम से बहुत ज़दा refreshment जैसे मिलती है उस तरीके से मुझे जितना लगा है as a deodorant fragrance मुझे इसमें आ रही थी and इस मेरा menthol का use कियाग है उसे साब से इसमें वैसी ही fragrance like मुझे लगी थोड़ी सी menthol and थोड़ी सी deodorant type की fragrance तो अगर आप fragrance के लिए देखा चाहे तो अगर आपको इस तरीकी की refreshing and बहुत ही जादा डियो टाइप की fragrance पसंदी तो आपको शायद इसकी fragrance ना पसंद आए but मुझे इसकी fragrance थोड़ी refreshing लगती है and मुझे refreshment वाली जो प्रड़क्स होते हों मुझे जादा अच्छे लगते है मिरी skin को मुझे तो थोड़ा सा चा लगा इसका fragrance अगर आपको थोड़ा सा लगे तो मेभी शायद आपको अच्छा नहीं लगेगा अब मैं आपको बता जेते हैं इस face wash को कैसे यूज करना है आप इसे morning night don't know time यूज कर सते हैं अब इस face wash को यूज करते हैं अपको अच्छे से अपने face पे पानी छिटक लेना है या पानी से पहले wash कर लिजे यूज कि ड्राइ फेस पर आप इससे अपने लेदर नहीं करता है तो अच्छे से पहले गीला कर लिजे अपने face को अच्छे से आप कीजे और हलका अलका पानी जो आप इस पर आड कर सकते हैं जिसी हलका सा लेदर और करें अगर आपको लगता है कि आपके skin में यह कम बढ़ रहा है आपने थोड़ा कम अमांट ले आपको थोड़ा और लेदर चाहिए तब थोड़ा सा इसको मूफ करके दे ताकि एक्स्ट्र अमांट आपका बाहर ना आए और प्रोड़क वेस्टिज ना हो क्योंकि एक्सस में लेदर बना की क्या होगा skin तो अच्छे से क्लीन करी रहा है उससाब से अच्छे से आप इस तरीक से मूफ कीजे और नोस एरिया चिन एरिया चीक्स एरिया और बहुत अच्छा भी लगता है और बहुत रफ्रेश्मेंट लगती है जैसे मैं आपको वता है मैं तो यूज किया गया तो इसकिन में हलकी से ठंडग भी फील होती है वो चीज मुझे बहुत अच्छी लगी अगर बात कुरो इसका जो एफेक्ट है गाईस मुझे हमरेशा जब भी मैं यूज करती हूँ मुझे मेरी स्किन बहुत ही जादा ग्लोइंग नजर आती है ऐसा लगता है मेरी स्किन अलएक लाइट अपोग हुई है बहुत जादा और मुझे स्किन में बहुत अच्छा ग्लोग देखने को मिलता है आफ्टर वाश और जब भी यूज करते है तो आपके स्किन आफ्टर वाश बिल्कुल भी ड्राइफ फील नहीं करती है तो यह भी चीज बहुत अच्छी है अगर इसके फ्रेग्रेंस आपको पसंद नहीं आती है तो में बी शायद अपको थोड़ा लग सकता है कि इसकी फ्रेग्रेंस बहुत एक्सेस में लगती है बट फिर भी यूज करने के लिए इजी है पैकेजिंग बहुत अच्छी है और बहुत ही जाला अच्छी से आपके स्किन को ग्लोइंग और ब्राइटनिंग लुक देता है और मैंने अब तक जब तक इसे यूज किया है मैं 15 देसे यूज करी हूँ मेरी स्किन पे मुझे कोई भ फेश वाश जो की सच में इसाबित कर रहा है कि फेश वाश करने की बाद स्किन बहुत ग्लोइंग हो जाती है और जो है इसकिन में बिल्कुल भी ड्राइनेस फील नहीं होती है साथ ही साथ में अगर आपने से रेगुलर बिस्स पर यूज करते तो आपके दाग धबे भी होती है उसको भी क्लीन करने में हवा करते हैं डिस्रेप्शन में इसके लिंक मिल जा tiếp या कि चेक कर से थे हैं अध्यान इस का वीडियो यूज लुज सब कर दीजिगांगे लाइक कर दीजिगा और या Shap करना मत भूलेगा आज के लिए थांक वाचिग आव